हेलो फ्रेंड्स, आज हम पोहा से lollipop बनाएँगे। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें हम मैदा, कॉर्नफ्लोर, ब्रेड क्रम्स का यूज़ नहीं किए हैं। इसको आप आसान से घर में बना सकते हैं और ये खाने में भी बहुत टेस्ट लगेगा। आपको पता नहीं चलेगा ये पोहा से बनाया हुआ lollipop है। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे poha lollipop. इसके लिए हम यहाँ पे एक कप पोहा लिए हैं, इसको अच्छे से धो लिए हैं। धोने के बाद इसको कवर कर लेंगे और रेस्ट के लिए पाँच सात मिनट के लिए रख देंगे। हाफ कप पोहा लिए हैं, इसको ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे। देखिए ऐसे दरदरा पाउडर हम बना लेंगे, ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं, दरदरा पीस लेंगे। तीन उबले हुए आलू लिए हैं, इसको ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। अभी हम आलू को ग्रेट कर लिए हैं। अभी देखेंगे पोहा अच्छे से फूल गया है। अभी हम इसको अच्छे से हाथ में मसल मसल के चिकना कर लेंगे। पोहा थोड़ा ड्राई लग रहा है, इसलिए हम यहाँ इसमें दो तीन चम्मच पानी डाल देंगे। अच्छे से मसल मसल के इसको चिकना कर लीजिए। अभी पोहा को अच्छे से चिकना कर लिए हैं। अभी हम इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू, वन टीस्पून साबुत जीरा, one teaspoon Kashmiri red chilli powder, half teaspoon हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला, चाट मसाला हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, थोड़ा सा पेपर पाउडर भी इसमें डाल देंगे। कटे हुए धनिया पत्ता, ओनियन को छोटा छोटा काट के रखे थे, इसको भी डाल देंगे। अभी सारे चीज़ को हाथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। स्वाद के हिसाब से थोड़ा सा नमक डालेंगे और अच्छे से मसल मसल के इसको मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें से थोड़ा छोटा छोटा बॉल बना लेंगे, जैसे lollipop साइज का। अभी हम यहाँ पे थोड़ा सा आटा लिए हैं, इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। वन फोर्थ कप आटा लिए हैं, इसमें थोड़ा सा नमक डाल के एक घोल तैयार करेंगे।
धीरे धीरे करके आपको पानी ऐड करना होगा और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अभी देखिए बॉल तैयार हो गया। आटा का घोल ले लिए हैं, जो चूड़ा को पाउडर बना के रखे थे इसको भी ले लिए हैं। पहले आटा में डिप करेंगे और इसको चूड़ा में कोट करेंगे। ऐसे करके सारे हम बना लेंगे। आटा का घोल में डिप करेंगे और चूड़ा का जो पाउडर बना के रखे थे इसमें इसको कोट करेंगे और ऐसे करके जो सारा बॉल है इसको ऐसे तैयार कर लेंगे। अभी सारे तैयार कर लिए हैं। अभी चलिए फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल को गर्म करेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद इसको फ्राई करेंगे। एक तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएंगे। अभी देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अभी हम टूथपिक लिए हैं, इसको इसमें इंसर्ट कर लेंगे इसे, जैसे lollipop का शेप देने के लिए इसमें तो टूथपिक को ऐसे लगा लेंगे। देखिए कितने जल्दी और कितने आसान से आप poha lollipop बना सकते हैं। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.